गुड मॉर्निंग, नमस्ते। मैं Vivek Maheshwari psychology ki pathshala में एक बार फिर आप सभी का स्वागत करता हूं। आज साइकोलॉजी की पाठशाला में जो टॉपिक मैं डिस्कशन कर रहा हूं वो हमारी जिंदगी से कहीं ना कहीं मिलता जुलता टॉपिक है और हमारी जिंदगी में उस टॉपिक की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है और वो टॉपिक है conflict. पति पत्नी में conflict होता है, भाई भाई में, दो देश में, दो संप्रदाय में, दो जाति में, दो परिवार में conflict होता है। और ये conflict सोसाइटी का एक बहुत इंपॉर्टेंट अंग है। और जब conflict को सही से रिजॉल्व किया जाता है तो हम आगे बढ़ते हैं और conflict में अगर फंस जाते हैं तो कहीं ना कहीं हम पीछे की तरफ जाते हैं। हमारा विकास इस बात पर निर्भर करता है कि हम जिस conflict का सामना कर रहे हैं, जिस conflict को फेस कर रहे हैं, उस conflict को रिजॉल्व कैसे करते हैं। अगर हम देखें तो व्यावहारिक जिंदगी में दो तरह के conflict देखे जाते हैं, एक जो external conflict है और दूसरा internal conflict है। external conflict का मतलब है जो हम अपने चारों ओर conflict देखते हैं, दो व्यक्तियों के बीच conflict देखते हैं, दो समुदाय के बीच conflict देखते हैं, वो external conflict है जो बाहर की चीजों के लिए दिखाई दे रहा है। लेकिन एक conflict ऐसा है जो हमारे अंदर चल रहा है और उसको हम internal conflict कहते हैं। हमारी दो मानसिक जो स्थितियां हैं वो लड़ रही हैं, उन मानसिक स्थितियों में उन दो विचारों में conflict चल रहा है और वो विचार ऐसे हैं जो अपोजिट हैं, क्योंकि हमारा जो माइंड है उसमें बहुत सारे विचार आते हैं, पॉजिटिव भी आते हैं, नेगेटिव भी आते हैं। और कभी-कभी ऐसा भी होता है कि दो विचार ऐसे हैं जिनका नेचर अपोजिट है, वो एक बार में एक साथ हमारे अंदर आते हैं और हम परेशान होते हैं कि हम किस विचार की तरफ जाएं, ये विचार सही है या ये विचार सही है, हम क्या करें, ये करें या वो करें। जो हम द्वंद्व की स्थिति में होते हैं, संघर्ष की स्थिति में होते हैं, और जो मानसिक संघर्ष होता है वो उससे ज्यादा घातक होता है जो कि एक्सटर्नल दिखाई देता है। आज जिस टॉपिक पर हम चर्चा कर रहे हैं वो Mental conflict या साइकोलॉजिकल conflict के ऊपर है।
साइकोलॉजिकल conflict एक पेनफुल इमोशनल स्टेट है और वो पेनफुल इसलिए है क्योंकि जब वो स्थिति उत्पन्न होती है, जो मानसिक स्थिति है, उस समय हमें पेन होता है, हम परेशान होते हैं, हम उस मानसिक स्थिति से निकलना चाहते हैं और वो पेनफुल मानसिक स्थिति या इमोशनल स्टेट कब डेवलप होती है? जब दो विरोधी इच्छाएं एक साथ हमारे मन में, हमारे माइंड में या हमारे अंदर आती हैं। और वो विरोधी इच्छाएं ऐसी हैं जो एक साथ ही पूरी करने की हम इच्छा रखते हैं। हम ये भी कर लें, वो भी कर लें, लेकिन क्या एक साथ दो चीजें पूरी की जा सकती हैं? नहीं, एक साथ दो चीजें पूरी नहीं की जा सकती। एक साथ ऐसे व्यवहार उत्पन्न होते हैं जो विरोधी हैं। हम अच्छा भी सोचते हैं, बुरा भी सोचते हैं। हम किसी शॉप पर जाएं, मैं चलिए शॉप की बात छोड़ देते हैं, अभी एक बहुत ही अच्छी सिचुएशन है, एक अच्छा माहौल है और वो माहौल है दिवाली का। अब फ्लिपकार्ट में सेल चल रही है, अमेजॉन पर सेल चल रही है, आपको कोई एक टीवी पसंद आ गया, एक अल्ट्रा एचडी टीवी आपको पसंद आ गया और दो टीवी हैं। अब दो टीवी के बीच आप में conflict है, मैं ये खरीदूं या ये खरीदूं, क्योंकि खरीद तो आप एक ही सकते हैं, अपने घर में दो टीवी तो नहीं लगाएंगे, एक ही खरीदेंगे। अब उस समय दो विरोधी इच्छाएं हैं, एक मन कहता है कि ये टीवी खरीद लो और दूसरा मन कहता है नहीं ये टीवी खरीदो। एक मन कहता है कि इसमें फैसिलिटीज ऑप्शंस अधिक हैं, एक दूसरा मन कहता है फैसिलिटीज का क्या करना है, ऑप्शंस का क्या करना है, रेट इसका डाउन है। आप क्या करेंगे? आप Mental conflict में होंगे, आप ऐसी स्थिति में होंगे कि आप उससे बाहर निकलना चाहेंगे और वो विचार हमेशा बने रहेंगे जब तक कि वो conflict रिजॉल्व ना हो जाए। संघर्ष का तात्पर्य मानसिक विरोधाभास की स्थिति है और इस मानसिक विरोधाभास में एक चीज सबसे महत्वपूर्ण होती है कि जो दो शक्तियां हैं और वो दो शक्तियां एक दूसरे को खींच रही हैं। एक तरफ मन हमारा एक तरफ जा रहा है और एक मन हमारा दूसरी तरफ जा रहा है और दोनों मन एक दूसरे के अपोजिट हैं, दोनों इच्छाएं एक दूसरे के अपोजिट हैं, दो विचार एक दूसरे के अपोजिट हैं। और जब विचार अपोजिट होते हैं तो हमारा व्यवहार भी दो विरोधी व्यवहार उत्पन्न एक साथ हो जाते हैं। और जब दो विरोधी व्यवहार उत्पन्न होंगे, दो विरोधी विचार उत्पन्न होंगे, वो आप में चिंता उत्पन्न करेंगे, वो आप में फ्रस्ट्रेशन डेवलप करेंगे, वो आप में एग्रेशन डेवलप करेंगे और उस समय स्थिति और ज्यादा खराब हो जाएगी। और conflict की यदि टाइप्स की बात की जाए तो conflict के फोर टाइप्स होते हैं।
फर्स्ट, अप्रोच अप्रोच conflict, जिसे हिंदी में कहते हैं उपागम उपागम संघर्ष। सेकंड, अवॉइडेंस अवॉइडेंस conflict, परिहार परिहार उपागम। थर्ड, अप्रोच अवॉइडेंस conflict, उपागम परिहार संघर्ष। और चौथा आता है मल्टीपल अप्रोच अवॉइडेंस conflict. ये चार अलग-अलग तरह के conflict हैं। किसी में दो पॉजिटिव शक्तियाँ एक साथ हैं, कहीं पर दो निगेटिव लक्ष्य एक साथ हैं, कहीं पर कुछ पॉजिटिव कुछ निगेटिव लक्ष्य एक साथ हैं। हम अब एक एक करके इन चारों कॉन्फ्लिक्ट्स को समझने की कोशिश करते हैं। पहला conflict है अप्रोच अप्रोच conflict, और इस अप्रोच अप्रोच conflict में दो पॉजिटिव गोल व्यक्ति के सामने एक साथ होते हैं, एक ही समय में दो पॉजिटिव गोल, और व्यक्ति उसी समय में या एक ही समय में दोनों पॉजिटिव चीजों को लेना चाहता है, उन दोनों लक्ष्यों को पूरा करना चाहता है। लेकिन यहाँ पर स्थिति यह है कि व्यक्ति केवल एक समय में एक ही लक्ष्य पा सकता है, एक समय में एक ही वस्तु पा सकता है, लेकिन व्यक्ति के मन में एक संघर्ष है, नहीं मैं दोनों चीजों को कैसे पाऊँ। उस समय एक conflict डेवलप होता है। आपने एक कहावत सुनी होगी कि एक गधा है और वो गधा दो हरी घास की जो गठरियों के बीच में घूमता घूमता मर गया। मैं इसको ठीक से समझाऊं कि एक गधा था और उसके सामने दो हरी घास की गठरियाँ थी और वो भूखा था। वो दोनों हरी घास की गठरियों को देखता था, मैं इसको खाऊं या इसको खाऊं। मैं इस तरफ जाता तो उसको लगता कि नहीं, मैं मुझे पहले उसको खाना चाहिए, उस तरफ जाता तो लगता कि नहीं पहले उस तरफ जाना चाहिए, और वो दोनों गठरियों के बीच में घूमता घूमता भूखा मर गया। बिल्कुल सेम स्थिति एक व्यक्ति की होती है कि दो चीजें होती हैं, वो दोनों ही चीजों को पाना चाहता है, लेकिन एक समय में केवल एक ही चीज उस व्यक्ति को मिल सकती है। इस समय जो उस conflict के द्वारा जो स्ट्रेस हुआ है, जो फ्रस्ट्रेशन डेवलप हुआ है, जो चिंता हुई है, उसका समाधान थोड़ा आसान होता है। आसान इस तरह से होता है कि दो गोल हैं तो पहले व्यक्ति क्या करता है, पहले एक गोल को पूरा कर लेता है, फिर दूसरे गोल को पूरा कर लेता है। इस तरह से उस conflict को रिजॉल्व कर सकता है। लेकिन कभी-कभी ऐसी स्थिति होती है कि वो conflict में पड़ा रहता है, रिजॉल्व कर नहीं पाता है, क्योंकि वो दोनों ही चीजों को एक साथ पाना चाहता है।
जब व्यक्ति दो पॉजिटिव गोल्स को एक साथ पाना चाहे, तब एक conflict डेवलप हुआ जो Mental conflict है, उसे कहते हैं अप्रोच अप्रोच conflict. दूसरा conflict है avoidance avoidance conflict. Avoidance avoidance conflict बिल्कुल अप्रोच अप्रोच conflict के अपोजिट है। यहां पर दो पॉजिटिव गोल नहीं होते हैं, यहां पर दो निगेटिव गोल होते हैं। और वास्तविकता यह होती है कि व्यक्ति उन दोनों ही निगेटिव चीजों को नहीं पाना चाहता है, लेकिन सच्चाई यह भी है कि उसको एक निगेटिव चीज तो मिलती ही मिलती है या उसको लेनी ही पड़ती है। आप यदि एजुकेशनल लाइफ की बात करें, एक बच्चा है जो पढ़ना भी नहीं चाहता है और दूसरी तरफ वो फेल भी होना नहीं चाहता है। दो निगेटिव है, एक तो करना पड़ेगा, या वो पढ़ ले या वो फेल हो जाए, क्योंकि पढ़ने में भी उसको पेन मिल रहा है और फेल होने में भी पेन मिल रहा है। दो पेनफुल चीजें हैं और उन दोनों पेनफुल चीजों से वो व्यक्ति हटना चाहता है, लेकिन एक तो पेनफुल चीज उसको लेनी ही पड़ती है, उसको स्वीकार करनी ही पड़ती है। वो पढ़कर थोड़ा सा पेन ले ले या फेल होकर पेन ले ले, लेकिन ऐसा तो नहीं हो सकता है कि कोई व्यक्ति पढ़े भी ना और वो व्यक्ति पास हो जाए। हो सकता है कभी-कभी ऐसा होता भी है कि उसका लक साथ दे जाए, लेकिन परिस्थितियां और भी बहुत सारी हैं। आप इस अवॉइडेंस अवॉइडेंस conflict को इस तरह से समझें कि आप एक ऐसी जगह पर खड़े हैं कि आप आगे भी नहीं जा सकते और आप पीछे भी नहीं जा सकते, लेकिन आपकी जो लेफ्ट साइड से एक गाय आ रही है दौड़ते हुए और राइट साइड से एक बहुत बड़ा एक डॉगी आ रहा है, कुत्ता आ रहा है दौड़ते हुए। दोनों तरफ निगेटिव गोल है और व्यक्ति क्या करता है, जो बीच में खड़ा है वो दोनों से बचना चाहता है। वो इस गाय से भी बचना चाहता है, वो इस कुत्ते से भी बचना चाहता है, लेकिन वो दोनों इधर तो नहीं जा सकता और आगे जाने की जगह नहीं है, पीछे जाने की जगह नहीं है। वो क्या करेगा, उसको एक तरफ तो जाना ही पड़ेगा, एक तरफ तो पेन लेना ही पड़ेगा, एक तरफ कुत्ते के काटने का डर है तो दूसरी तरफ उस गाय के सींग मारने का। बिल्कुल यही परिस्थिति और भी बहुत सारी सिचुएशंस में होती है और इस परिस्थिति में व्यक्ति को किसी एक निगेटिव गोल को चुनना पड़ता है। वो कुत्ते की तरफ जाएगा तो हो सकता है उसको थोड़ा सा कम नुकसान हो, गाय की तरफ जाएगा तो हो सकता है उसको ज्यादा नुकसान हो। अब वो इवैल्यूएशन करता है कि मुझे दर्द कहां कम मिलेगा, मुझे पेन कहां कम मिलेगा। जहां पर पेन कम मिलेगा वहां पर वो जाने की कोशिश करता है या उस विचार को या उस इच्छा को पूरी करने की कोशिश करता है जिसमें उसको पेन कम मिलता है। और ये स्थिति ऐसी है कि बहुत इंटेंस पेनफुल सिचुएशन होती है, बहुत इंटेंस इमोशनल फीलिंग्स आती हैं क्योंकि वो डर जाता है, वो किस तरफ जाए, वो दोनों नहीं चाहता है।
जो अप्रोच अप्रोच conflict में था तो दोनों चाहता था, वहाँ पर तो पॉजिटिव जो चीज़ें थी, जो सिचुएशन थी वो बड़ी आसान थी, लेकिन यहाँ पर दोनों ही चीज़ें, दोनों ही स्थितियाँ वो चाहता नहीं है, वो एक स्थिति से बचना चाहता है। और इस समय उसका एडजस्टमेंट खराब होता है, उसमें एग्रेशन बहुत ज़्यादा बढ़ने लगता है, उसमें स्ट्रेस, उसमें फ्रस्ट्रेशन, उसमें एंग्जाइटी ज़्यादा बढ़ने लगती है। और साइकोलॉजिस्ट ये भी कहते हैं कि कभी-कभी उन नेगेटिव चीज़ों से बचने के लिए व्यक्ति बचपन की अवस्था में चला जाता है, जिसको साइकोलॉजी में एक टर्म यूज करते हैं, रिग्रेशन में चला जाता है। लेकिन फिर भी उसको रिजॉल्व तो करना ही होता है। और रिजॉल्व करने का तरीका क्या है? एक पेनफुल सिचुएशन तो लेनी है। फिजिक्स पढ़नी है वो भी पेनफुल है, केमिस्ट्री पढ़नी है वो भी पेनफुल है, लेकिन एक तो सब्जेक्ट पढ़ना ही पड़ेगा। वो फिजिक्स पढ़ ले या वो केमिस्ट्री पढ़ ले, वो बायोलॉजी पढ़ ले या वो मैथमेटिक्स पढ़ ले, वो फेल भी ना हो और वो पढ़े भी ना, ऐसा नहीं हो सकता। इसे कहते हैं avoidance avoidance conflict. Third conflict है अप्रोच अवॉइडेंस conflict. और इस अप्रोच अवॉइडेंस conflict में व्यक्ति किसी ऐसे गोल की तरफ मूव करता है जहाँ पर उसके पॉजिटिव एस्पेक्ट भी हैं और निगेटिव एस्पेक्ट भी हैं। वो पॉजिटिव पहलुओं को तो पकड़ना चाहता है, उसकी तरफ आकर्षित होता है, लेकिन निगेटिव पहलुओं को छोड़ना चाहता है। वो निगेटिव पहलुओं से दूर रहना चाहता है, उसको अवॉइड करना चाहता है। यहां हम इस तरह से कहें कि व्यक्ति एक ऐसी जगह खड़ा हो गया है या ऐसी स्थिति में हो गया है कि जहां पर उसको पॉजिटिव और निगेटिव दो गोल हैं और वो उसके बीच में खड़ा है। वो इस पॉजिटिव गोल को पाना चाहता है, लेकिन उस पॉजिटिव गोल के साथ वो निगेटिव गोल फ्री में मिल रहा है। यदि आप इसको लेंगे तो इसके साथ तो ये आएगा ही आएगा। आप इसको इस तरह से समझें कि एक लड़का है जो शादी करना चाहता है, लेकिन वो इस चीज से भी डरता है कि जो शादी के बाद जो कुछ इंसिडेंट्स गलत हो सकते हैं वो इंसिडेंट्स उसके साथ ना हो। वो और भी अगर इसको इस तरह से समझना हो कि एक लड़का है जो लव मैरिज करना चाहता है, एक जो पॉजिटिव है, लेकिन लव मैरिज करने के बाद वो ये डरता है कि ये लव मैरिज करेगा तो उसके जो फैमिली वाले हैं वो उससे गुस्सा हो जाएंगे। यहां पर स्थिति एक है, उसको मैरिज करनी है जो लव मैरिज है, लेकिन उसका दूसरा एक पहलू और भी है कि यदि वो लव मैरिज करता है तो हो सकता है उसकी जो फैमिली मेंबर्स हैं वो नाराज हो जाए। इसे कहते हैं approach avoidance conflict. Number four पर आता है मल्टीपल अप्रोच अवॉइडेंस conflict. और ये जो मल्टीपल अप्रोच अवॉइडेंस conflict में मल्टीपल अप्रोच मतलब multiple positive goals and multiple negative goals.
आप इसको बहुत अच्छी तरह समझ सकते हैं एक लड़के के एग्जाम्पल के द्वारा। एक लड़का है जो खेलना भी चाहता है और वो नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पर जाना चाहता है अपने खेल में, और दूसरी तरफ वो पढ़ना चाहता है और वो बहुत अच्छा डॉक्टर या बहुत अच्छा इंजीनियर भी बनना चाहता है। दो स्थितियां हैं जो दोनों पॉजिटिव हैं, दोनों एक दूसरे की तरफ खींच रही हैं, लेकिन अपोजिट हैं। दूसरा, अगर इसी स्थिति को थोड़ा सा आगे बढ़ाएं कि अगर वो पढ़ेगा तो उसके जो फादर हैं वो खुश होंगे, वो पढ़ेगा तो हो सकता है उसको बहुत अच्छी नौकरी मिल जाए, पॉजिटिव। लेकिन एक निगेटिव ये भी है कि यदि उसको पढ़ना है तो उसको सुबह जल्दी उठना पड़ेगा, उसको पढ़ना है तो उसको खेल को छोड़ना पड़ेगा। यहां पर multiple approach and multiple avoidance. दूसरी स्थिति की तरफ जाएं कि वो खेलना चाहता है, वो खेलेगा तो हो सकता है नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पर बहुत अच्छा उसका नाम हो जाए, उसके पास बहुत पैसे हों। लेकिन दूसरी तरफ एक निगेटिव जो पक्ष है वो ये भी है कि खेलने के लिए उसको पढ़ाई से थोड़ा सा हटना पड़ेगा, खेलने के लिए उसको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, खेलने के लिए उसको बहुत पेन लेना पड़ेगा, खेलने के लिए हो सकता है उसके अपने शहर को छोड़कर दूसरे शहर में जाना पड़ेगा। स्थिति एक है, लेकिन उसी स्थिति के मल्टीपल अप्रोच और multiple avoidance, multiple positive and multiple negative goals हैं, और उनके बीच में व्यक्ति क्या करता है, फंस जाता है। वो परेशान होता है कि मैं पापा को खुश करूं या मैं मम्मी को खुश करूं। मैं पापा को खुश करता हूं तो मुझे कुछ गिफ्ट मिलते हैं, लेकिन जब गिफ्ट मिलते हैं तो मम्मी नाराज हो जाती है। मैं मम्मी को खुश करता हूं तो मुझसे पापा नाराज हो जाते हैं, लेकिन मम्मी से जो प्यार मिलता है वो मेरे को कम हो जाता है। स्थितियां बहुत सारी हैं। व्यक्ति पॉजिटिव और नेगेटिव, व्यक्ति पॉजिटिव और पॉजिटिव बहुत सारी चीजों में फंस जाता है। हमने चार तरह के conflict डिस्कस किए और वो conflict कैसे हैं जो विरोधाभास की स्थिति उत्पन्न करें, जो दो व्यवहार, दो विचार ऐसे हैं जो अपोजिट हैं और एक दूसरे की तरफ खींच रहे हैं। अगर वो एक तरफ खींचें तो तो conflict होगा ही नहीं, बल्कि वो अपोजिट हैं, एक दूसरे की तरफ खींच रहे हैं। वो स्थिति अप्रोच अप्रोच conflict की हो सकती है, अवॉइडेंस अवॉइडेंस conflict की हो सकती है, अप्रोच अवॉइडेंस conflict की हो सकती है, या मल्टीपल अप्रोच अवॉइडेंस conflict की हो सकती है।
आपने आज conflict के टॉपिक को डिस्कस किया और conflict का रिजॉल्यूशन बहुत ज़रूरी है। Conflict को रिजॉल्व करेंगे तब बेहतर कुछ होगा, बेहतर आप अपनी ज़िंदगी में कर पाएंगे। और अगर conflict बना रहा तो दो चीज़ें ज़रूर आएंगी, एक एंग्जाइटी डेवलप होगी और दूसरा फ्रस्ट्रेशन डेवलप होगा। यदि एंग्जाइटी एंड फ्रस्ट्रेशन से दूर रह, रहना है, एंग्जाइटी और फ्रस्ट्रेशन को दूर करना है, तो आपको अपने द्वंद्व को, अपने संघर्ष को या अपने conflict को अपने से दूर रखना पड़ेगा, चाहे वो पॉजिटिव चीज़ों का conflict हो, चाहे वो निगेटिव चीज़ों का conflict हो। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, आपने मेरी बात बहुत ध्यानपूर्वक सुनी और मैं ये मानता हूं कि आपको conflict का टॉपिक समझ में आ गया होगा। Thank you.